Hello everyone, welcome to my channel Alankrita Education Hub. I hope you all are good. तो चलिए आज हम सब सीखते हैं कि किसी भी नंबर का cube root कैसे निकालें। मान लीजिए नंबर लिख दिया है सिक्स, एट, फाइव और नाइन, ठीक है। तो सबसे कि cube root कहते किसे हैं, ठीक। तो सबसे पहले जानिए कि क्यूब किसे कहते हैं। क्यूब क्या होता है? किसी नंबर को तीन बार गुणा कर दिया जाए। जैसे सपोज टू लीजिए, two, two into two into two, क्या हो गया ये? एट।
हाँ।
दो का कितने बार गुणा किया गया? तीन बार गुणा किया गया, तो ऐसे लिख दिया जाता है टू की पावर थ्री कर दिया जाता है।
हम भी लिखे ऐसे ही।
हम करते हैं one into one into one, सबसे आसान, ठीक है। ये हो गया वन, ठीक है। इसी तरह से एग्जाम्पल लीजिए थ्री का, ओके। तो three into three into three, ये हो गया ट्वेंटी सेवन। तो इसी चीज को हम कहते हैं किसी चीज का क्यूब। अब अगर हम इसी ट्वेंटी सेवन को इस फॉर्म में लिख दें तो ये क्या हो जाएगा? इसको ही कहते हैं cube root, यानी कि घनमूल, ठीक है। तो चलिए अब हमने क्या नंबर लिया हुआ था यहाँ पे? Six eight five nine, okay. तो हम लोग अपने राइट हैंड साइड से थ्री नंबर्स का पेयर बना लेते हैं।
ये क्या है?
थ्री नंबर का पेयर एक साइड और जो बाकी खुद बाकी बचे हुए जो नंबर रहते हैं उनका एक साइड हम लोग पेयर ले लेते हैं। इतना आप सबको समझ में आ गया? अब उसके बाद हम लोग क्या सीख रहे हैं? किसी भी चीज का cube root यानी घन मूल निकालना, ठीक है। अब देखिए नाइन है तो फिर हम क्या करते हैं, जो फर्स्ट नंबर होता है आपका राइट हैंड साइड से उसका हम लोग कर लेते हैं तीन बार गुणा, नौ गुणे नौ गुणे नौ, तो क्या आ जाता है? नौ नवा इक्यासी, और इक्यासी नवा कितना होता है आपका? नौ इक्का नौ, नौ आठ बहत्तर, सात सौ उनतीस। तो जो ये सात सौ उनतीस आया इसका हम लोग क्या लिख लेते हैं?
बुची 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 बुची।
नाइन, ठीक, नाइन हो गया। और जो ये लास्ट नंबर जो बचता है उसका हम लोग देखते हैं कि वो किस किस नंबर के क्यूब के बीच में आ रहा है। तो सिक्स है तो सिक्स को हम देखेंगे वन वन जा वन, वन जा वन, तो ये वन के क्यूब और टू टू जा फोर, टू जा एट, ओके।
मम्मी पापा से क्या है? इसको क्यों? हाँ।
इन दोनों सॉरी तो ये इन दोनों नंबर्स के क्यूब के बीच में आता है तो जो छोटा वाला नंबर लेते हैं, जो छोटा वाला नंबर होता है, उसी को हम लोग लिख देते हैं इसका टेंस डिजिट।
टू टू ज़ा एट है। के अंदर क्या डाले?
तो ये हो गया नाइनटीन, यानी जो सिक्स एट फाइव नाइन है वो नाइनटीन का cube root है। Thank you everyone.